अनिल जी क्या कहेंगे, संसद में लगातार हंगामा है और हंगामा क्यों बरपा है? गौतम अडानी को लेकर के विपक्ष पूरी तरीके से संसद से लेकर सड़क तक बाहर खड़ा है।
नहीं देखिए, जहाँ तक गौतम अडानी का प्रश्न है, क्या किसी भी उद्योगपति की कार्य प्रणाली को संसद में डिबेट के थ्रू उस पर कुछ चर्चा की जा सकती है? आज तक कभी नहीं हुआ।
हम्म।
इसके लिए बाकायदा एजेंसीज हैं, वो अपना काम बखूबी कर रही हैं।
हम्म। हम्म।
दूसरा मैं ये कहना चाहूँगा कि ये मामला उच्चतम न्यायालय में भी है।
जी।
उन्होंने एक कमेटी बना दी है और उसमें सब स्पेशलिस्ट हैं।
हम्म।
विपक्ष JPC की डिमांड कर रहा है, तो संसद में तो बहुत विद्वान लोग हैं, लेकिन फाइनेंशियल मैटर्स के तो उतना ज्ञाता नहीं है ना।
जी। जी। हम्म।
We are not member of investigating agency, we are law makers.
ठीक है। हम्म।
तो जो ऑलरेडी संसद ने डिमांड की है विपक्षी सांसदों ने, उस पर सुप्रीम कोर्ट ने कमेटी बैठा दी और वो अपना काम बखूबी कर रही है।
हम्म। हम्म।
और आपकी जानकारी के लिए बता दूं, हिंडनबर्ग की रिपोर्ट जिसके ऊपर ये सारा हुआ था, वो एक शॉर्ट सेलिंग कंपनी बिजनेस है उसका, जो शेयर गिराती है खरीदती है।
जी। जी। जी।
और अभी धीरे धीरे अडानी के शेयर्स जो हैं बढ़ने लगे हैं, यद्यपि मेरा उससे कोई ताल्लुक नहीं है।
हम्म। बैक टू the पवेलियन हो रहे हैं।
हाँ, तो ये एक भारत की माननीय मोदी जी के नेतृत्व में बढ़ती हुई आर्थिक शक्ति को पीछे खींचने की एक योजना है और जिसमें जाने अनजाने हमारे विपक्षी साथी उस ट्रैप में फंस रहे हैं।
हम्म। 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 लेकिन अनिल जी, क्योंकि आप सफाई से बात करने के आदी रहे हैं, इसलिए मैं आपसे बात भी करना चाह रहा हूँ कि बार बार विपक्षी आरोप लगाता है कि अडानी जी का और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का बड़ा गहरा संबंध है, वो उनकी फ्लाइट में जाते थे, उनके साथ जाते थे और जहाँ जहाँ गए वहाँ वहाँ अडानी को फ़ायदा हुआ। इसमें कितना सत्य है, मैं भी जानना चाहता हूँ, दर्शक भी जानना चाहते हैं, आखिर ये है क्या?
देखिए, कोई भी बड़ा उद्योगपति वो सबके यहाँ आता जाता है।
जी।
अडानी को पोर्ट मिला है केरला में, अडानी को काम मिला है राजस्थान में, वहाँ तो हमारी सरकार नहीं है।
हम्म। ठीक है। ठीक। कांग्रेस सरकारों की बात कर रहे हैं, गैर भाजपा सरकारों की बात कर रहे हैं, ठीक है।
तो ये सारी चीज़ें जो हैं, इनका कोई अर्थ नहीं होता।
हम्म।
उद्योगपति हर जगह जहाँ उसको दो पैसे का फ़ायदा होता है वो जाता है, वो किसी का नहीं होता।
हम्म।
आप इस कड़ी में अगर आप देखें रिलायंस इंडस्ट्रीज़ को, तो रिलायंस इंडस्ट्रीज़ का तो पूरा जो उदय हुआ है वो जब प्रणब दा फाइनेंस मिनिस्टर थे और इंदिरा जी
हम्म। हम्म।
प्रधानमंत्री जी।
प्रधानमंत्री थी, तभी हुआ है।
हम्म हम्म।
तो ये कोई ना कोई उद्योगपति किसी ना किसी समय में आगे बढ़ता है, उसको हम उस समय की सत्ताधारी दल के साथ जोड़ देते हैं, लेकिन ऐसा होता नहीं है।
हम्म। हम्म। ठीक है, यानी आप कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का और गौतम अडानी का कोई व्यक्तिगत इसमें लेन देन नहीं है।
देखिए, जो व्यक्ति माननीय प्रधानमंत्री जी का तो जीवन पूरा एकदम साफ है, जो उन्हें तनख्वाह भी मिलती है वो भी अपने कर्मचारियों में बांट देते हैं।
हम्म। ठीक है।
तो ऐसे व्यक्ति पे आरोप लगाना जो मतलब जिसका पारिवारिक जीवन से कोई लेना देना नहीं है, मतलब वो तो सन्यासी हैं, है ना, वो तो यस वो हैं, बल्कि वो ये जीवन की जो ये सब चक्र हैं इनसे ऊपर हैं।
हम्म हम्म। हम्म। वो तो कहते हैं मैं तो फ़कीर हूँ। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
अपनी जिस माँ को वो इतना प्यार करते हैं,
हम्म।
उनका देहांत होता है, वो जाते हैं एक साधारण व्यक्ति की तरह बेटे का दायित्व निभाते हैं, कर्तव्य निभाते हैं और आके फिर मीटिंग करते हैं।
अब वो इस दुनिया में नहीं रही। जी। हम्म। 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 जी।
शायद ही हिंदुस्तान में इस तरह का कोई आपको एग्जाम्पल देखने को मिले।
हम्म।